हाँ जी, Jay Jagannath. आज बनाते हैं उड़ीसा की हर घर में बनने वाली, हर जगह मिलने वाली, हर मंदिर में भी पूजा होने वाली प्रसाद की तरह रसगुल्ला। इसके लिए मैंने दो लीटर दूध ले लिया है, चीनी, घी और मैदा, विनेगर पानी के साथ मिला के और फ्लेवर के लिए इलायची। फिर दूध को उबाल देंगे। थोड़ा उबाल आने के बाद, थोड़ा मतलब एक दो उबाल आने के बाद इसमें मैंने विनेगर को थोड़ा थोड़ा करके डाल दिया ताकि दूध फट जाए। उसके बाद सारा विनेगर मैंने डाल दिया, थोड़ा थोड़ा डाल रही थी, अभी सारा डाल दिया और ये धीरे धीरे फटना शुरू हो जाएगा। अब फट गया है दूध और ये जो छेना है उसको ज़्यादा उबालना नहीं है हमें। ज़्यादा उबालेंगे तो ये थोड़ा हार्ड बनेगा, तो उसको नीड करने के बाद थोड़ा प्रॉब्लम हो गई। फिर छेने को हम एक मलमल के कपड़े में उसको छान लेंगे। छानने के बाद इसके अंदर पानी डाल देंगे इसमें और अच्छे से धो लेंगे ताकि वो जो विनेगर की खटास है वो निकल जाए। उसको अच्छे से निचोड़ देंगे। फिर एक प्लेट में निकाल के इसको हम गूंद लेंगे छेने को ताकि अच्छे से एक टेक्सचर आ जाए जो रसगुल्ला बनने के लिए चाहिए। बहुत सिंपल रेसिपी है और बहुत कम इंग्रेडिएंट्स में भी बन जाती है। इसमें मैं मैदा ले रही हूँ थोड़ा सा थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं लेना है। और उसमें मैं थोड़ी और चीनी डाल दूँगी इसमें, ज़्यादा नहीं, थोड़ी सी, ताकि वो बाइंडिंग में ज़्यादा काम करे। फिर इसको नीड कर लेंगे हम, मतलब अच्छे से गूंद लेंगे। अच्छे से गूंदने से ये बहुत ज़्यादा स्पॉन्जी और सॉफ्ट भी बनती है। और आपको पता है, जगन्नाथ जी माँ लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के करने के लिए उनके लिए रसगुल्ले लाए थे। वो और एक स्टोरी है, मैं आपको बाद में बताऊंगी। और एक जगह ले लेंगे, उसमें जो सीरा बनाना है जिसमें हम रसगुल्ले को बनाएंगे। आ, मैं यहाँ पे थोड़ा एक ट्विस्ट डाल रही हूँ, मतलब यहाँ पे एक जगह है पहाड़ों, वहाँ पे ऐसे ही बनती है रसगुल्ला। तो चीनी को रस जो जगह है बर्तन में उसे थोड़ा कैरमल कर देंगे। उसके बाद पानी डालेंगे। पानी मैंने तीन कप के बराबर लिया था और एक कप चीनी लिया थी। जो आप आपके हिसाब से चीनी थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने थोड़ा कम मिठाई रख मीठा बनाया था। उसके बाद फ्लेवर के लिए उसमें इलायची डाल देंगे। और हाँ, आप जब छेना नीड करेंगे, मतलब जैसे छेना को गूंदेंगे, उसमें आप इलायची डाल सकते हैं, यहाँ तक कि केसर भी डाल सकते हैं। बहुत सारे फ्लेवर में बनती है, आप कुछ भी डाल के बना सकते हैं। फिर थोड़ा सा देसी घी मैंने हाथ में ले लिया था ताकि वो जो बॉल बनाऊंगी उससे वो अच्छे से हो जाए। बट हाँ, आप छेना जब गूंदेंगे ना, वो छेने में छेने में से घी अपने आप निकलना शुरू हो जाता है, घी छोड़ता है छेना। फिर इसी तरह आप छोटे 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 बॉल्स बना लीजिएगा, मतलब आपके हिसाब से। आपको अगर बड़ा बनाना है तो बड़ा बना लिए, अगर छोटा बनाना है तो छोटा भी बना दे सकते हैं। बहुत आसान है, बहुत कम ही इंग्रेडिएंट्स में भी बन जाती है और बहुत जल्दी भी बनती है। फिर ऐसे मैंने बहुत सारे बॉल्स बना लिए हैं और इस सारे को अब बनाते हैं। लीजिए, हो गई। ऐसे नहीं होती है रसगुल्ले, इसके लिए इसको उबालना पड़ता है। <laughs> अब ये चाशनी हमारी एक तार वाली रेडी हो गई है। फिर इसमें ये सारे छेने की बॉल्स को इसके अंदर डाल देंगे हम, धीरे धीरे करके डालिएगा। और पानी मेरा थोड़ा कम हो गया था, मैं बाद में भी पानी डालने वाली थी इसमें, पर अभी थोड़ा कम हो गया है, इतना कम होने मत दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद इसको पंद्रह मिनट के लिए उबालिएगा, उसके बीच में ये रेडी ही हो जाएगी। फिर मैंने बीच में एक बार पानी दी थी थोड़ा, ताकि वो छेने की कलर जो है ना वो थोड़ी सी चेंज हो जाए। उसको पलटा देंगे सारे। और ज़्यादा पानी और ज़्यादा चाशनी के साथ अगर आप बनाओगे ना तो पलटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो अपने आप में पलट जाएगी। फिर हम इसको अच्छे से उबाल देंगे, फिर रेडी हो जाएगी। और पानी देने के बाद मैंने और पाँच मिनट उबाल आने दी। हाँ जी, तो Mahaprabhu Jagannath जी रथ यात्रा में जाते हैं, तो उनके साथ वो अपने भाई, बड़े भाई बलभद्र जी और छोटी बहन सुभद्रा जी को साथ में लेके जाते थे। तो आते वक्त लक्ष्मी, माँ लक्ष्मी जी उनके ऊपर गुस्सा होते थे, तो उनके गुस्सा को मनाने के लिए जगन्नाथ जी रसगुल्ले लेके आते थे उनके लिए। आप भी बनाए, जो गुस्सा है उनको भी खिलाइए। Like share subscribe. Jay Jagannath.